नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है M S S S C notes में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं संस्कृत शिक्षण शास्त्र तथा संस्कृत व्याकरण के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आपको ये चार से पाँच मिनट का जो ये वीडियो बनेगा, इसमें आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए और सारे प्रश्न जो मैं बताते जा रहा हूँ आप उनको नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक, और उससे पहले अगर अभी भी आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। किस लिए सब्सक्राइब करेंगे? क्योंकि आपको मेरे चैनल पे बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड मिल जाती हैं। और अगर अभी तक आपने मेरा प्लेलिस्ट चेक नहीं किया है तो आप हमारा प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक। देखिए, पहले मैंने प्रश्न लिए हुए हैं संस्कृत शिक्षण शास्त्र से, तो देखते हैं कौन कौन से प्रश्न हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे लिखा हुआ है, छात्रों को उच्चारण अभ्यास कराने हेतु सहायक सामग्री है। तो ये कौन सी सामग्री है? उसको कहते हैं फ्लैश कार्ड। नेक्स्ट देखिए, संस्कृत शिक्षण में कठिन उच्चारण वाली ध्वनियों के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो वे कौन सी चीज़ें हैं? वे सबसे महत्वपूर्ण कौन सी चीज़ होती है? वे होती है अभ्यास का सिद्धांत। वे कौन सा सिद्धांत होता है? अभ्यास का सिद्धांत। अगला देखिए, अर्थ समझाते हुए वैदिक मंत्रों के सस्वर पाठ को कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? वे कहा जाता है पारायण विधि। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, किसी शिक्षण सूत्र के अंतर्गत उदाहरण प्रस्तुत करने के पश्चात नियम बताए जाते हैं। तो वे कौन से नियम होते हैं? वे नियम होते हैं आगमन से निगमन की ओर। ठीक है, ये याद रखिएगा, आगमन से निगमन की ओर। अगला देखिए, शिक्षण कार्य में किया जाने वाला मूल्यांकन होता है। तो देखिए दोस्तों, शिक्षण कार्य में जो मूल्यांकन होता है वे कौन सा मूल्यांकन होता है? वे होता है आंतरिक तथा बाह्य मूल्यांकन। तो ये थे दोस्तों हमारे पांच सबसे महत्वपूर्ण संस्कृत शिक्षण से आने वाले प्रश्न। अब हम बात करेंगे संस्कृत व्याकरण की। तो ये हैं हमारे व्याकरण के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। चलिए पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। पहला प्रश्न है, देखिए, वारी शब्द का सप्तमी एक वचन रूप है। तो वे कौन सा रूप होता है? वे होता है वारिणी। देखिए, मैं जैसे जैसे प्रश्न बोल रहा हूँ आप अपने मन में भी विचार करते जाइए कि इस प्रश्न का सही उत्तर कौन सा है। आप उससे क्या होगा, खुद का भी मूल्यांकन आप अपने आप करते रहेंगे। अगला प्रश्न देखिए, क्रिया से सीधा संबंध रखने वाले शब्द को कहते हैं, तो वे क्या कहते हैं? उसको कहते हैं कारक। क्यों? क्योंकि कारक कैसे लगे होते हैं? जैसे कारक क्या होते हैं? हमेशा क्रिया के साथ जुड़े रहते हैं, ठीक है। जैसे फल पेड़ से गिरा, तो गिरा है तो गिरा के साथ क्या लगा है? से लगा है, तो से क्या होता है? कारक होता है। अगला देखिए, दस कुमारों के चरित्र का वर्णन किसके या किसने किया है? तो ये किसने किया है? इसको किया है दंडी ने किया है। अगला प्रश्न देखिए, गंगौध में कौन सी संधि है? तो गंगौध में कौन सी संधि है? ये है वृद्धि संधि, ठीक है। इसमें कौन सी संधि है? इसमें वृद्धि संधि है। अगला प्रश्न देखिए, जिस समास में पूर्व पद की प्रधानता होती है कहते हैं। जिस समास में पूर्व पद की प्रधानता होती है उस समास को क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं अव्ययी भाव, ठीक है। और हाँ, एक पंचगम पंचगंगम नाम का एक शब्द था, तो उसके लिए पूछा गया था कि वे कौन सा समास है, उसमें आप लोग बहुत कंफ्यूजन होते हैं। तो उसमें ये बात होती है कि अगर किसी भी नदी का बात हो, किसी भी नदी की बात हो, तो वहाँ पे हमेशा अव्ययी भाव समास होता है, चाहे आगे पंचगव्यम हो या त्रिगंगम हो। तो उसे यहाँ पे ये आप इससे कंफ्यूज मत होइएगा कि आगे नंबर लिखा हुआ है। आप अगर कोई भी नदी का नाम है तो वहाँ पे अव्ययी भाव समास होता है। अगला देखिए, संकुलाखंड का विग्रह है, तो इसका विग्रह क्या हो जाएगा? संकुलिया खंड। अगला प्रश्न देखिए, किसे संस्कृत काव्य साहित्य का श्रृंगार कहा गया है? तो किसको कहा गया है? वे कहा गया है सुभाषतानी को। आप लोगों ने सुभाषतानी के श्लोक पढ़े होंगे। अगला देखिए, सूक्ति मल्लिका के लेखक हैं। सूक्ति मल्लिका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसके लेखक कौन है? नारोजी पंडित। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कुपुत्र का विग्रह होगा, तो कुपुत्र का विग्रह क्या होगा? कुत्सितः पुत्रः, ठीक है, बुरा पुत्र या खराब पुत्र। अगला देखिए, कर्मवाच्य में कर्ता किस विभक्ति में होता है? तो वे किस विभक्ति होता है? वे होता है तृतीया विभक्ति में। तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर दीजिए, जिससे मैं और भी ज़्यादा कॉन्फिडेंस में आके अगला वीडियो जल्दी से जल्दी बनाऊं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए तब तक के लिए नमस्कार। और हाँ, अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप इसमें कमेंट ज़रूर करें, या आपको किसी भी प्रकार का अगर सजेशन देना है तब भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।